हेलो बच्चों तो केसे हो आप लोग यहाँ पर क्योशन लेके आज चुका हूँ वेरी वेरी मॉस्ट इंपोर्टेंट क्योशन है क्लास नाइन्थ वालों के और क्लास तेन्थ वाले भी इस वीडियो को अगर देख रहे है तो अच्छे से देख लेना क्योंकि गुणनखंड ग्याद किजी यह वाला क्योशन आपके भी पूछा जाएगा थीक है वीदी सेम रहेगी सिर्फ क्योशन यहाँ पर अलग है यह क्लास नाइन्थ का बुक का क्योशन है बाकी क्लास तेन्थ वाले भी इस वीडियो को जरूर देखना क्योंकि गुणनख आपको घ्याद करना आना चीए तो बिलकुल बेसिक से बताने वाला हूं और सबसे इजी तरीके से में बताने वाला हूं तो कौन सी ट्रिक होने वाली ही सार अच्छे से हम पढ़ने वाला इस क्योशन को और क्लास नाइन्थ वाले तो अच्छे से देख लेना क्योंकि यह वाला क्योशन आपका छपने वाला है 2000 आपका 25 का वाशिक बोर्ड बैठीक है यह मैं गारंटी के साथ बोर्ड रहा हुते हैं इस क्योशन को अच्छे से आप सीख लीजिए ठीक है तो आईए शुरू करते हैं ठीक अंखन विदी में बच्चों क्या होता है सबसे पहले आपक और लास्ट क्या है अपने पास एक यानि कि पहली वाली संक्या का गुणा आपको लास्ट वाली संक्या में करना है ठीक है तो करते हैं कितना आता है तो बारा और गुणा में एक तो बारा एक कम बारा किता आरा बच्चों बारा अब बच्चों बारा का एक एसा जोड़ा जिसका गुणा करने पर तो बारा आना ची लेकिन जोड या घटाने पर बीच की संक्या आने ची यानि कि माइनस के साथ आने ची तो बच्चो आपका क्या पेर बनेगा चार गुणा तीन किता आ रहा है चारती अब आरा ठीक है और जब चार और तीन को जोड़ोगे तो साथ भी हमें मिल रहा है यानि कि चार प्लस तीन आप जोड़ोगे तो साथ मिल रहा है तो हमें बीच की संक्या ही लानी है साथ ही तो लाना है लेकिन कौन सा लाना है माइनस क साथ ठीक है तो यही तो ची replaced हमें माइनस का साथ ही चाहिए ध подход च्hiक है तो हम क्या करेंगे बचओं माइनस के साथ aX की जगह हम क्यα लिखेंगे माइनस के 4X और माइनस के 3X ठीक है क्योंकि एक भी है तो इसका भी गुणा होगा तो ये वाला पेर हम सकी जगह लिखेंगी किसकी जगह माइनस साथ एक सक जगह हमक्या लिखेंगे मैनस के चार एक्श और माइनस तीन एक्श थीर यहां तक तो सबको समझ में आ गया होगा ठीक है कि यह कुछ बैसिक हैज आपको गुणनखंड क्यात करोगे तब करना पड़ेगा ठीक है कुछ नहीं किया हमने सबसे पहले आपको क्या करना है पहली संक्या का लास्ट में गुणा करना है ठीक है जितना भी आता है उसका हमें क्या करना एक जोड़ा इससे डूंड़ना है जिनको गुणा करने पर तो ठीक है अब देखो 12x square पहले ऐसा कैसा लिख दो तो 12x square ऐसा कैसा ठीक है अब minus 7x के जगए हम क्या लिखेंगे बच्चों minus के 4x और minus के 3x ठीक है क्योंकि इन दोनों को हम जब जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा minus का 7x मिलेगा तो इसको हम लिख लेते हैं minus का 4x और minus के 3x और प्लस एक एसा कैसा यहां तक clear बच्चों यहां तक तो सबको समझ में आ गया होगा ठीक है अब यहां से क्या करेंगे दो जोड़े बनेंगे एक जोड़ा आपका यह बन रहा है एक जोड़ा यह बन रहा है इनमें से अपन common निकालते हैं देखो common वो संक्या आती है बच्चों ठीक है जिसमें या तो दोनों संक्या का भाग जाता है या दोनों संक्या के पास जो चीच common होती हो निकालते हैं ठीक है देखो बारा और चार में क्या कोमन आ रहा है तो चार कोमन आएगा अब चार कोमन कैसे आएगा क्योंकि चार का भाग चार में भी जाता है और बारा में भी जाता है तो चार कोमन आ गया ठीक है और एकस यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है तो एकस कोमन आ गया आपको 4X हमने common ले लिया अब बच्चो यहाँ पर कितना बचा तो 4, 3 है 12 यह 3 बचा गया और यहाँ पर 1X और बचा है क्यों? क्योंकि 2 थे X की power 2 है यानि कि X कितनी बार है? 2 बार है तो 1X 12 निकल गया और 1X हमारा यहाँ पर बच गया ठीक है? फिर minus लगा दो 4x बार आ गया तो यहाँ पर कुछ भी ने बचा तो क्या बचेगा एक बचेगा तो एक लिख दो यहाँ पर ठीक है यहाँ तक clear सबका ठीक है अब देखो यहाँ पर लगना आपको minus ठीक है अब इस जोड़े में क्या common आ रहा है एक ठीक है अब देख लिजी पहले common ले लिजी यह दोनों जोड़ा common आ रहा है तो इसको बाहर निकाल ले अपन तो 3x minus का 1 एसा कैसा आ जाएगा और जो बचा हो लिख लो तो 4x minus 1 बचा अपने पास तो यह हो जाएगा 4x minus का 1 ठीक है यहां तक ही करना आपको गुणनखन इसमें ठीक है यही आपकर क्या है final answer है तो I hope कि अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा class 3th वाले भी देख रहे हैं तो उनको भी अच्छे समझ में आ गया होगा और एक class 9th वालों के लिए भी important है क्योंकि यह class 9th का ही question है ठीक है मैंने उसी book से लिया है लेकिन गुणनखन वीदी दोनों को ग्यात करना आना चीए क्योंकि 13th में भी है गुणनखन वीदी और 9th में भी है ठीक है अगर यह question आपको अच्छे से समझ में आया है तो मुझे comment box में बता देना मैं सारे question आपके soul करवा दूँगा तो मिलते हैं ने studio में अभी कि इतना ही thank you बच्छो